Scientia Classes चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबा दें। Hello everyone, welcome to my YouTube channel. तो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? इस लॉकडाउन में हम लोग काफ़ी बंदिश में हैं, कई तरह का रूल्स रेगुलेशन हम लोग को फॉलो करना है और कोरोना को हराना है। तो कोरोना तभी हारेगा जब हम घर में रहेंगे, बाहर कम से कम जाएंगे। तो बाहर जाना भी पड़े तो बहुत ज़रूरी चीज़ हो, ज़रूरी सामान परचेज़ करना हो तभी आप जाएं, नहीं तो आप घर पे ही। ऐसे बच्चे जो क्लास एलेवेंथ में आ चुके हैं और Biology स्ट्रीम पसंद करते हैं और अपने Biology से ही अपना करियर बनाना चाहते हैं, तो उनका वेलकम करते हैं हम। और क्लास एलेवेंथ के स्टूडेंट्स के लिए आज का वीडियो है और इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि Biology को हम लोग कितने यूनिट में स्टडी करेंगे क्लास एलेवेंथ में। तो बच्चों, आप ध्यान दीजिएगा, वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, क्योंकि इस वीडियो में काफ़ी इन्फॉर्मेशंस है और काफ़ी इन्फॉर्मेटिव वीडियो होने वाला है, तो काइंडली अंत तक ज़रूर देखिएगा। तो बच्चों, आपको Biology की टोटल फाइव यूनिट स्टडी करनी है और उन फाइव यूनिट में जो आपका पहला यूनिट है वह है diversity in the living world. इस diversity in the living world unit में आपको टोटल फोर चैप्टर्स स्टडी करने हैं। टोटल फोर चैप्टर्स को जब हम स्टडी कर लेंगे तो ये हमारा पहला यूनिट कंप्लीट हो जाएगा। तो कौन-कौन से ऐसे चैप्टर्स हैं इस पहले यूनिट में जिसे हम the diversity in the living world के नाम से जानते हैं। तो सबसे पहला जो चैप्टर है उस चैप्टर का नाम है The living world. इसमें हम लोग स्टडी करेंगे कि हमारे इस अर्थ पे, हमारे सराउंडिंग्स में, हमारे नेचर में living organisms कौन-कौन से हैं और वो सारे living organisms जो हमारे आसपास हैं उनमें ऐसी कौन सी फीचर है जिसके कारण हम उसे living organisms का नाम देते हैं। आखिर माउंटेन्स, ब्रिक्स या ईंट को हम लोग living organism क्यों नहीं कहते?
हम लोग प्लांट्स और animals को ही क्यों living organism का नाम देते हैं? तो इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे living organisms के बारे में और उसके स्पेशल फीचर्स के बारे में, सैलिएंट प्रॉपर्टी के बारे में, सैलिएंट फीचर्स के बारे में। ठीक है, दूसरा जो चैप्टर है वो आपको पढ़ना है बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन। इस क्लासिफिकेशन में हम लोग अलग-अलग साइंटिस्ट का दिया हुआ क्लासिफिकेशन, दिया हुआ थ्योरी स्टडी करेंगे और उनके पोस्टुलेट्स को हम लोग जानेंगे। थर्ड जो आपको चैप्टर पढ़ना है वो है plant kingdom. Plant kingdom में हम लोग, अ, लोअर प्लांट्स और हायर प्लांट्स के टोटल डिवीज़न को स्टडी करेंगे। पूरा का पूरा इंटायर पार्ट हम लोग इसमें स्टडी करेंगे। जैसे आपने लोअर क्लास में, दैट इज़ नाइन्थ में आपने पढ़ा होगा कि plant kingdom, uh, is divided into following divisions. Division 1 is Thallophyta, division 2 is Bryophyta, division 3 is Pteridophyta, division 4 is Gymnosperm and division 5 is Angiosperm. तो पूरे के पूरे प्लांट्स को इस अर्थ पे दो ग्रुप में बांट दिया गया है। पहला ग्रुप क्या है? नॉन फ्लावरिंग प्लांट्स, और दूसरा ग्रुप क्या है? Flowering plants. Non flowering plants को हम लोग क्या बोलते हैं बच्चों? नॉन फ्लावरिंग प्लांट्स को हम लोग क्रिप्टोगैम्स बोलते हैं और फ्लावरिंग प्लांट्स को हम लोग फेनरोगैम्स बोलते हैं। तो ये सारे क्लासिफिकेशन, अलग-अलग डिवीज़न की स्टडी हम लोग chapter 3 that is plant kingdom में स्टडी करेंगे। और जो फोर्थ चैप्टर है जिसे हम animal kingdom के नाम से जानते हैं, इस animal kingdom में हम लोग डिफरेंट फाइलम्स के बारे में स्टडी करेंगे। और आपको पता भी होगा क्योंकि आप नाइन्थ में फाइलम्स के बारे में स्टडी ऑलरेडी कर चुके हैं, तो यहाँ भी हम लोग इस animal kingdom में डिफरेंट फाइलम्स के बारे में स्टडी करेंगे कि पोरीफेरा फाइलम क्या है, सिलेंट्रेटा या नाइडेरिया फाइलम क्या है, इसके फीचर्स कौन-कौन से हैं, इनमें कौन-कौन से ऑर्गेनिजम्स पाए जाते हैं, सिलेंट्रेटा क्या है, प्लेटीहेलमिन्थिस क्या है, एस्कहेलमिन्थिस क्या है, ये सब हम लोग जानेंगे। और हमारा जो लास्ट फाइलम है दैट इज़ कॉर्डेटा, जिसमें हम लोग बिलोंग करते हैं, उसके बारे में भी डिटेल स्टडी करेंगे। ठीक है, तो चलिए हम लोग इस वीडियो को कंटिन्यू करते हैं और आते हैं अपने पॉइंट पे। चूँकि हम लोग लाइफ साइंस की स्टडी कर रहे हैं और लाइफ साइंस को हम लोग Biology भी कहते हैं, तो बच्चों आपको ज़रूर पता होगा what is biology, क्योंकि आप ये लोअर क्लास से स्टडी करते आ रहे हैं, what is biology, और हम लोग इसी क्वेश्चन से अपने इस वीडियो को शुरू करते हैं, अपने इस क्लास को शुरू करते हैं। बतलाइए, आपको पता है? तो बच्चों, अगर आपको पता है तो कमेंट सेक्शन में जाकर इसका आप आंसर ज़रूर लिखिए, what is biology. इस वीडियो के पब्लिश होने के एक घंटे के अंदर मुझे आंसर चाहिए, what is biology. तो बच्चों, मैं बता दे रहा हूँ what is biology. Biology is the study of living organisms. Biology is the study of living forms. Okay, biology is the branch of science in which we study about the living organisms. Biology is also known as life science because in this science we study about the living organisms, we study about the life. Okay, so in biology there are two main branches. First one is botany, second one is zoology. In botany we study about the plants and in zoology we study about the animals. बच्चों, do you know first of all who has coined the term biology? Do you know? Just write the answer in the comment section. मैं बतलाता हूँ इसका आंसर। Biology टर्म जो है वो Treviranus एंड Lamarck ने दिया था। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, who coined the term biology. तो इसका आंसर है कि biology term was given by Treviranus and Lamarck. And biology word is made up of two different words. First one is bios and second one is logos. Bios means living forms, bios means living organisms, and logos means a study of. So in biology we study about the living organisms, living creatures, living forms. And who is father of biology? Do you know who is father of biology? आपको पता है तो जल्दी कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा वीडियो पब्लिश होने के बाद एक घंटे के अंदर। तो बच्चों, मैं आपको बता दे रहा हूँ कि Biology के फादर जो हैं वो Aristotle कहलाते हैं। Aristotle is regarded as father of biology. And who is father of botany? Father of botany is regarded as Theophrastus.
Theophrastus is regarded as father of botany and father of zoology. Who is regarded as father of zoology? Yes, you are right. Aristotle is regarded as father of zoology. Okay.